हमारा शहर अंधेरों का मुक्तदी है मियां, चराग लेकर जो निकलेगा मारा जाएगा। नमस्कार, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं ghumta hua aaina. तो देश में कई रिकॉर्ड कायम करने वाले रिकॉर्डधारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस बार के जन्मदिन यानी 17 सितंबर 2021 को एक नया रिकॉर्ड बना। कोरोना से बचने के लिए जिस वैक्सीनेशन ड्राइव यानी टीकाकरण अभियान की सुस्ती पर विशेषज्ञ चिंता जाहिर कर रहे थे, उस चिंता के उलट 17 तारीख को रिकॉर्ड संख्या में लोगों को वैक्सीन लगी। मोदी जी के मंत्री इसे उनके जन्मदिन का तोहफा बता रहे हैं। वैसे मोदी जी के जन्मदिन पर आम जनता, खासकर देश का युवा, रोजगार के तोहफे की उम्मीद लगाए बैठा था, लेकिन मोदी जी बेरोजगारी के मुद्दे पर कोई आश्वासन देना तो दूर, अपने मुंह से रोजगार और नौकरी जैसे शब्द ही नहीं निकालते। जबकि 2014 में सत्ता की खातिर मोदी जी ने हर साल 2 करोड़ रोजगार का वादा किया था। युवाओं ने तो उन्हें इस वादे के भरोसे ही वोट दिया था, लेकिन अब देश के बेरोजगार युवा इस वादा खिलाफी पर अपनी नाराजगी दिखाने से नहीं चूक रहे हैं। मोदी जी के जन्मदिन पर एक तरफ जहां वैक्सीनेशन का रिकॉर्ड बना, जिसे सरकार अपनी उपलब्धि में जोड़ सकती है, तो वहीं सोशल मीडिया पर हैशटैग राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस के ट्रेंड ने भी रिकॉर्ड बनाया। इस हैशटैग के अंतर्गत मोदी सरकार की ऐसी खिंचाई की गई जिसे सरकार की शर्मिंदगियों के खाते में जोड़ा जा सकता है। इधर पीएम नरेंद्र मोदी अपनी उपलब्धियों और शर्मिंदगी के नए रिकॉर्ड बना रहे हैं, तो दूसरी तरफ भाजपा सत्ता में बढ़त का रिकॉर्ड बनाए रखने के लिए बदलाव के दांव चल रही है। भाजपा सत्ता के लिए पूरी की पूरी कैबिनेट बदल सकती है, लेकिन किसानों के हित के लिए अपने कानूनों में जरा सा भी बदलाव नहीं करना चाहती। सरकार की इस जिद के आगे किसान भी झुकते हुए नजर नहीं आ रहे हैं, लिहाजा वो अपने संघर्ष को और धार देने के लिए नए-नए फैसले ले रहे हैं। सरकार और सियासत के इस खेल में देश में विकास तो हो ही नहीं रहा, बल्कि देश की वो खास पहचान भी गुम होती जा रही है जिस पर भारत कभी गर्व करता था। मोदी राज में धर्म और जाति के नाम पर समाज में बंटवारे का एक नया रिकॉर्ड बन सकता है। तो आज आईने की नजर से इन रिकॉर्ड्स की ही पड़ताल करेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि भाजपा को सत्ता रिकॉर्ड बनाने के लिए सौंपी गई थी या देश संभालने के लिए। उससे पहले सुनते हैं मोदी जी की एक तंज भरी टिप्पणी जो उन्होंने वैक्सीनेशन के दुष्प्रभाव के बारे में सवाल करते हुए कही है।
मैं न वैज्ञानिक हूं न मैं डॉक्टर हूं। हमने सुना है कि जब वैक्सीनेशन होता है तो जिसको वैक्सीन जो लेता है, सौ में से एक आध व्यक्ति रहता है, कहते हैं उसको जरा रिएक्शन आता है, बुखार आता है, और ये भी कहते हैं कि बहुत ज्यादा बुखार चढ़ जाए तो मानसिक संतुलन भी चला जाता है। ऐसा डॉक्टर लोग बताते हैं, हमें तो जो ज्यादा ज्ञान नहीं है। लेकिन मैं ये जानना चाहता हूं, कि जब कल देश के इतने हमारे मेडिकल फ्रेटर्निटी के सब साथियों ने, फ्रंटलाइन वर्कर ने, कोरोना वॉरियर ने ढाई करोड़ से ज्यादा लोगों को वैक्सीन लगाई, उसमें से किसी को रिएक्शन आए तो शायद हमने सुना है, लेकिन ये मैं पहली बार देख रहा हूं कि ढाई करोड़ से ज्यादा लोगों को कल वैक्सीन लगा और कल रात को 12 बजे के बाद एक पॉलिटिकल पार्टी को रिएक्शन आया है, उनका बुखार चढ़ गया है। इसका कोई लॉजिक हो सकता है क्या?
तो सुना आपने, मोदी जी पूछ रहे हैं कि मैं न तो वैज्ञानिक हूं और न ही डॉक्टर, लेकिन मैंने वैक्सीन लाभार्थियों के दुष्प्रभावों के बारे में सुना है। हालांकि मैंने पहली बार देखा कि भारत में टीकाकरण रिकॉर्ड हासिल करने के बाद किसी राजनीतिक दल को देर रात बुखार हो गया। क्या इसका कोई तर्क है? आपको बता दूं कि अपने जन्मदिन पर एक नया रिकॉर्ड स्थापित करने के एक दिन बाद पीएम नरेंद्र मोदी ने शनिवार सुबह एक वर्चुअल बातचीत के दौरान गोवा के एक स्वास्थ्य कार्यकर्ता से वैक्सीन के दुष्प्रभावों पर सवाल पूछा और लगे हाथ उन विपक्षी नेताओं पर तंज कस दिया जिन्होंने इस वैक्सीनेशन पर टिप्पणी की थी। पीएम नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के मौके पर भारत में 17 सितंबर को 2.5 करोड़ वैक्सीन की खुराक दी गई। इस उपलब्धि पर मोदी जी ने कहा, जन्मदिन तो बहुत आए और बहुत गए, पर मैं मन से हमेशा इन चीज़ों से अलिप्त रहा हूं। इन चीज़ों से मैं दूर रहा हूं, पर मेरी इतनी आयु में कल का दिन मेरे लिए बहुत भावुक कर देने वाला था। कल का दिन मेरे लिए बहुत खास बन गया है। मेडिकल फील्ड के लोग, जो लोग पिछले 2 साल से जुटे हुए हैं, अपनी जान की परवाह किए बिना कोरोना से लड़ने में देशवासियों की मदद कर रहे हैं। उन्होंने कल जिस तरह से वैक्सीनेशन का रिकॉर्ड बनाकर दिखाया है वो बहुत बड़ी बात है। तो सरकार का दावा है कि उसका लक्ष्य साल के अंत तक सबको कोरोना टीका लगाने का है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने इस रिकॉर्ड टीकाकरण का दावा करते हुए बधाई का ट्वीट किया है। हैशटैग वैक्सीन सेवा को चरितार्थ करते हुए स्वास्थ्य कर्मियों एवं देशवासियों की तरफ से प्रधानमंत्री जी को उपहार। प्रधानमंत्री जी के जन्मदिन पर आज भारत ने नया कीर्तिमान स्थापित करते हुए एक दिन में 2 करोड़ टीके लगाने का ऐतिहासिक आंकड़ा पार किया है। Well done India. आपको बता दूं कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने अभी तक वैक्सीन नहीं लगवाने वाले लोगों से वैक्सीन लगवाकर पीएम नरेंद्र मोदी को जन्मदिन का उपहार देने का आग्रह किया था। उन्होंने ये भी कहा था कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी नागरिकों के लिए कोविड 19 की मुफ्त वैक्सीन की घोषणा की थी। अब सरकार चाहे जो दावे कर ले, लेकिन इस देश का आम आदमी जानता है कि वैक्सीन लगवाने के लिए कितनी भागदौड़ और इंतजार उसे करना पड़ा। मुफ्त टीका भी सबको नहीं मिला और बड़ी संख्या में लोगों को वैक्सीन के लिए अपनी जेब से खर्च करना पड़ा। सरकार ने भले ही एक ही दिन में रिकॉर्ड 2.5 करोड़ कोरोना वैक्सीन लगाने का दावा किया हो, लेकिन कांग्रेस समेत कई विपक्षी दलों ने इस पर सवाल उठाए हैं। विपक्षी दलों का कहना है कि मोदी जी के जन्मदिन पर लगाए जाने वाले टीकों की संख्या बढ़ाने के लिए पिछले कई दिनों से सरकार वैक्सीन को रोक कर रख रही थी। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने ट्वीट कर कहा कि देश के कोरोना टीकाकरण की इस स्पीड की जरूरत है। उम्मीद करता हूं अभी कई बार एक दिन में दो करोड़ दस लाख टीके लगाए जाएंगे। इसी तरह वरिष्ठ कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम ने कहा कि टीकाकरण जन्मदिन पर केक काटने जैसा नहीं है। टीकाकरण एक कार्यक्रम है, ये एक प्रक्रिया है, इसे हर दिन तेज करना होगा, केवल जन्मदिन पर ही नहीं। चिदम्बरम ने ट्वीट कर कहा कि देश की एक तिहाई वयस्क आबादी को अभी तक पहली खुराक नहीं मिली है, केवल 21 प्रतिशत को पूरी तरह से टीका लगाया गया है। वहीं सीपीएम ने ट्वीट कर कहा कि bjp सरकार ने जानबूझकर वैक्सीनेशन की गति धीमी कर रखी थी ताकि टीकों की होर्डिंग कर पीएम के जन्मदिन के दिन रिकॉर्ड संख्या में वैक्सीनेशन हो सके। सरकार सस्ते पीआर स्टंट के लिए लोगों की जान से खिलवाड़ कर रही है। तो पहली बात तो यह है कि सरकार को वैक्सीनेशन पर उठ रहे इन सवालों का जवाब देना चाहिए था, लेकिन क्या वाकई ये आश्चर्य की बात नहीं है कि अब तक सुस्त गति से चल रहे वैक्सीनेशन अभियान में एकदम से 17 सितंबर को कैसे तेजी आ गई? लेकिन मोदी जी ने विपक्ष की आशंकाओं यानी कि शक पर जवाब देने की जगह राजनीतिक दल को बुखार होने का फिक्रा कस दिया। एक गंभीर और लाइलाज महामारी के वैक्सीनेशन पर इस तरह की राजनीति करना भी अपने आप में एक रिकॉर्ड ही है और ये रिकॉर्ड भी मोदी जी के खाते में जाना चाहिए। उनकी राजनीतिक उपलब्धियों के रिकॉर्ड में जुमलेबाजी भी शामिल है। हर खाते में 15 लाख रुपया, किसानों की दोगुनी आय, विकास की तेज होती हुई रफ्तार के साथ एक जुमला हर साल 2 करोड़ रोजगार का भी था, जिस पर अब भले मोदी जी बचने की कोशिश करें, लेकिन इस देश के युवा उन्हें इतनी आसानी से इस जुमले नुमा वादे को भूलने नहीं देंगे। इसीलिए इस देश में एक रिकॉर्ड यह भी बना दिया गया कि किसी प्रधानमंत्री का जन्मदिन राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस के रूप में बड़े पैमाने पर मनाया गया। मोदी जी ने इतिहास में एक ऐसे प्रधानमंत्री के रूप में अपना नाम दर्ज करा लिया है जिनके जन्मदिन को राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस के रूप में मनाया जाने लगा है। मोदी दौर में देश रिकॉर्ड बेरोजगारी देख रहा है। कोरोना तो पिछले दो सालों से आया है, लेकिन देश में पिछले सात सालों से बेरोजगारी का दंश युवा महसूस कर रहे हैं। सरकार के फैसलों से आक्रोशित युवाओं और छात्रों ने ट्विटर और दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपना विरोध दर्ज कराया और सत्रह सितंबर को राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस के रूप में मनाया। सत्रह सितंबर को हैशटैग राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस जैसे हैशटैग के साथ ट्विटर पर एक दशमलव चार चार मिलियन यानी चौदह लाख से अधिक ट्वीट्स हुए। इसके साथ ही 10 लाख और साढ़े पांच लाख ट्वीट्स के साथ हैशटैग नेशनल अनएम्प्लॉयमेंट डे और हैशटैग मोदी रोजगार दो भी टॉप फोर ट्रेंडिंग टॉपिक्स में शामिल थे। वर्ल्ड वाइड ट्विटर ट्रेंड की बातें करें तो विश्व भर में भी हैशटैग राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस ट्रेंडिंग में रहा। ये अपने आप में एक अनोखा विरोध प्रदर्शन था जिसमें प्राइवेट सेक्टर से बेरोजगार हो चुके लोगों से लेकर सरकारी भर्तियों की दुर्दशा झेल रहे लाखों अभ्यर्थी शामिल थे। इस विरोध प्रदर्शन को विपक्षी दलों का भी समर्थन मिला।
सीपीएम के जनरल सेक्रेटरी सीताराम येचुरी ने ट्विटर पर युवा बेरोजगारी को लेकर एक आंकड़ा साझा किया, जिसके अनुसार युवा बेरोजगारी दर 2016-17 में 15.66 प्रतिशत थी, जो कि 2020-21 में बढ़कर 28.26 प्रतिशत हो गई, जबकि 2021 के अगस्त में ये बढ़कर बत्तीस दशमलव शून्य तीन प्रतिशत तक पहुंच गई है। कांग्रेस के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से ट्वीट किया गया, उन्होंने कहा, सबका साथ सबका विकास। उन्होंने किया सबका साथ सबका विनाश। कांग्रेस नेता शशि थरूर ने अपने एक ट्वीट में कहा, भारतीय सेना में एक लाख सात हजार और अध्यापकों के दस करोड़ साठ लाख एक सौ उनचालीस से ज्यादा पद खाली पड़े हैं, लेकिन बेरोजगारी अब तक के उच्चतम स्तर पर दर्ज की गई है। आइए इस ढीठ और अयोग्य सरकार को उसके गैर सहानुभूतिपूर्ण कार्यों के लिए जवाबदेह ठहराएं। वहीं युवा हल्ला बोल के अध्यक्ष अनुपम ने 17 सितंबर को हैशटैग राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस के साथ ही हैशटैग जुमला दिवस के रूप में मनाया। उन्होंने ट्विटर पर मोदी सरकार के पुराने वादे याद दिलाए और बेरोजगारी के साथ साथ महंगाई और निजीकरण के खिलाफ अपना विरोध दर्ज कराया। तो सरकार विरोध की आवाज को दबाने की चाहे कितनी भी कोशिश कर ले, लेकिन सोशल मीडिया के जरिए लोगों ने अपना विरोध जमकर प्रकट किया और ऐसा होना स्वाभाविक भी था, क्योंकि जनता के सब्र का घड़ा अब भरने लगा है। बेरोजगारी के मर्ज का कोई इलाज सरकार बता ही नहीं रही है। Centre for monitoring Indian economy के ताज़ा आंकड़ों के अनुसार इस साल के अगस्त में बेरोजगारी दर बढ़कर आठ दशमलव तीन दो प्रतिशत हो गई, जबकि जुलाई में ये छह दशमलव नौ छह प्रतिशत थी। सीएमआईई के आंकड़ों के अनुसार अगस्त में ही करीब 15 लाख लोग बेरोजगार हो गए हैं, जबकि 2018 में करीब एक करोड़ दस लाख लोगों ने अपनी नौकरियां खोई थीं। तब नोटबंदी और जीएसटी जैसे फैसलों के कारण लाखों लोगों को नौकरी से हाथ धोना पड़ा था और अब कोरोना के कारण हुए लॉकडाउन के फैसले से नौकरियां गई हैं। वैसे आंकड़े ये भी बताते हैं कि सबसे ज्यादा बेरोजगारी दर ग्रेजुएट लोगों के बीच है, यानी अगर ठीक-ठाक नौकरी पाने की शर्त पढ़ना लिखना है तो पढ़ लिख कर भी सरकारी नीतियों की वजह से नौजवानों की बहुत बड़ी आबादी सड़कों पर भटक रही है। इधर साढ़े नौ महीनों से देश के किसान भी सड़कों पर बैठे हुए हैं। 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करने का वादा मोदी जी ने किया था। नया साल आने में महज तीन साढ़े तीन महीने बाकी हैं और मोदी सरकार देश के किसानों को खेतों की जगह सड़कों पर लाने का रिकॉर्ड बना रही है। तीन नए कृषि कानूनों को पारित हुए एक साल पूरा हो गया है। देश के किसान इन कानूनों के खिलाफ दिल्ली से लेकर कई राज्यों में करीब एक साल से प्रदर्शन कर रहे हैं। बार बार सरकार से कानून वापसी की मांग कर रहे हैं, लेकिन सरकार अपने फैसले से टस से मस नहीं हो रही है। इस बीच संयुक्त किसान मोर्चा ने 27 सितंबर को भारत बंद का ऐलान किया है। संयुक्त किसान मोर्चा के अलावा कई और किसान संगठन भी इस विरोध प्रदर्शन में शामिल हैं। किसान अपनी ओर से बंद को सफल बनाने की तैयारी कर रहे हैं और सरकार इस बंद को नाकाम करने के लिए क्या पैंतरे आजमाती है, ये देखना होगा। वैसे मोदी सरकार ने 2014 के चार साल बाद जुलाई 2018 से जुलाई 2019 के बीच एक सर्वे कराया है। भारत के सांख्यिकी मंत्रालय के इस सर्वे में कृषि परिवारों की कमाई और खर्चे का पता लगाने का प्रयास किया गया है।
इससे पता चला है कि 2018-19 में भारत का एक कृषक परिवार खेती और अन्य कार्यों से महीने का दस हजार दो सौ अठारह रुपये कमा रहा था, जबकि 2012-13 में ये छह हजार चार सौ छब्बीस रुपये प्रति माह हुआ करता था। मतलब छह सालों में किसानों की आय खींच तान कर चार हजार रुपये ही बढ़ी, जबकि वादा दोगुनी करने का था। 2012-13 में किसान पर सैंतालीस हजार का खर्च था, जो 2018-19 में चौहत्तर हजार एक सौ इक्कीस रुपये हो गया है। 2021 की जनगणना के अनुसार हर दिन 2000 किसान खेती छोड़ रहे हैं। तो किसानों की आमदनी बढ़ नहीं रही, खेती का रकबा घट रहा है और खेती करने वालों की संख्या बढ़ रही है। इसके बावजूद सरकार इस कृषि प्रधान देश में किसानों के हित समझे बगैर फैसले ले रही है। सम्मान निधि के नाम पर चंद रुपए उन्हें थमाकर किसान हितैषी होने का दावा कर रही है। अगर किसानों की वाकई परवाह मोदी जी को है तो वो किसान आंदोलन खत्म करने के लिए कोई कदम क्यों नहीं उठाते हैं? किसान किसी तैश में आकर या अहंकार में आकर सरकार के खिलाफ मोर्चा नहीं खोल रहे हैं, बल्कि वो देख रहे हैं कि सरकार किस तरह उनके साथ वादा खिलाफी कर रही है। मोदी जी के अनगिनत रिकॉर्डों में एक रिकॉर्ड वादा तोड़ने का भी है। आइए जरा उसे भी देख लेते हैं। मोदी जी के जन्मदिन के मौके पर उनकी छवि निखारने के लिए अगले 20 दिनों तक भाजपा सेवा और समर्पण अभियान चला रही है, जिसमें अलग-अलग कार्यक्रमों के जरिए PM Modi को एक स्वप्न दृष्टा, एक सुधारक की तरह दिखाया जाएगा। भाजपा ने एक वीडियो जारी कर बताया है कि इंफ्रास्ट्रक्चर से लेकर स्वास्थ्य, टीकाकरण, खेल, महिला विकास, संस्कृति और आर्थिक विकास तक मोदी जी ने कैसे महान काम किए हैं। लेकिन देश को इन 20 दिनों में मोदी जी से उनके वादों का हिसाब भी लेना चाहिए। जैसे मोदी जी ने सबका साथ सबका विकास का वादा किया था। लाल किले से अपने पहले भाषण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था, जातिवाद, संप्रदायवाद, क्षेत्रवाद, सामाजिक या आर्थिक आधार पर लोगों में विभेद, ये सब ऐसे जहर हैं जो हमारे आगे बढ़ने में बाधा डालते हैं। आइए हम सब अपने मन में एक संकल्प लें कि अगले 10 साल तक हम इस तरह की किसी गतिविधि में शामिल नहीं होंगे। हम आपस में लड़ने की बजाय गरीबी से, बेरोजगारी से, अशिक्षा से तथा तमाम सामाजिक बुराइयों से लड़ेंगे और एक ऐसा समाज बनाएंगे जो हर जगह के तनाव से मुक्त होगा। मैं अपील करता हूं कि ये प्रयोग एक बार अवश्य किया जाए। लेकिन 2014 के बाद देश में सांप्रदायिकता और जातीयता का जहर पहले से अधिक तेजी से फैला है। गोरक्षा, लव जिहाद, धर्मांतरण, जय श्री राम, मंदिर मस्जिद जैसे तमाम शब्द राजनीति में खूब प्रचलन में आए। आम जनता में धर्म के कारण नफरत का प्रसार भी तेजी से हुआ। एनसीआरबी के आंकड़े बताते हैं कि 2020 में सांप्रदायिक या धार्मिक दंगों के मामले 2019 की तुलना में लगभग दोगुने हो गए हैं, जबकि देश में पिछले साल कोविड 19 के कारण लगे प्रतिबंधों की वजह से बाहरी गतिविधियां बेहद सीमित थीं। जातीय संघर्ष, दंगे और सार्वजनिक शांति के खिलाफ अपराध सभी में बढ़ोतरी हुई, जबकि सार्वजनिक स्थान और धार्मिक स्थल सभी बंद थे।
तो लॉकडाउन के कारण रोजमर्रा की गतिविधियां एक अरसे तक बंद रहीं, लेकिन इस दौरान सोशल मीडिया का इस्तेमाल खूब बढ़ा और शायद इसी का फायदा फेक न्यूज फैलाने वालों को मिला। एनसीआरबी के आंकड़े ये भी बताते हैं कि देश में फेक न्यूज और अफवाहों के मामले में 214 फीसदी की बढ़ोतरी हुई है। 2018 में फेक न्यूज पर 280 मामले दर्ज हुए थे, जो 2019 में 486 हुए और साल 2020 में फेक न्यूज के 1527 मामले रिपोर्ट किए गए। झूठ के पांव नहीं होते, लेकिन देश में फेक न्यूज के हालात देखकर लगता है कि अगर झूठ को राजनीति के पंख मिल जाएं तो फिर उसकी उड़ान कोई नहीं रोक सकता। सत्ता की खातिर झूठ की खबरों का बोलबाला सत्यमेव जयते वाले इस देश में कायम रहा। मोदी जी के राज में भी ये एक रिकॉर्ड ही है। खैर, शायर खालिद नदीम शानी ने ठीक ही फरमाया है कि हर कदम पर जो इतना रोते हो, हर कदम पर जो इतना रोते हो, किस तमन्ना का बोझ ढोते हो, चांद पर जा बसोगे क्या तुम सब, नफरतें इस कदर जो बोते हो। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे खबरों के नए आईने के साथ। तब तक देखते रहिए db live. नमस्कार।